करी इन तो अ कि अ उसको तंखा मिलती है तो अ सेना का जवान्युद्ध उद्धा की भूमि मरने के लिए प्यार करता है। आप अपने जीवन में किसी चीज को प्यार करूंगे आपको इब उठान देना चाहता हूं तो आम तोर पर महिनाओं का सुफ़ाव कैसा होता है। मैं गलती क्यों तो सब माता है मैं जग शमा करें क्योंकि मेरा नाता थुड़ा कम है लेकिन एसेस्मेंट मेरा गलत हो जाए तो मिझे छवा करें लेकिन आम तोर पर महिना है क्या करती है घर में एकर वो खाना पका रही है अपने रोट चपाती बना रही है और चाहती है कि अपने पती देव को गोल मोल पर अब फुली हुई अच्छी चपाती दे अब वो खाना पकाते रही है और तहारी कर रही है इतने में कहीं एकाज चपाती में से भाप निकल आती है इस्टीम निकल आती हो उसकी उंगली पर थोड़ी चल जाती है तो वो कुछ दवे बगें लगाती है लेकिन हर पन देखती है गंटी कब बज़ेगी है वो इंतजार करती है कि पती देव आए और ये चाहती है कि पती देव मेरी उंगली में जो जल्या हूँ जलन हो रही है इसको फील करे और वो भी चाहती है कि बच्चे देखते नहों तो उस पर फूल भी लगा दे चाहती है ना मैं गलत हूं तो मिझे ख्रमा करना लेकर उसका मन करता है कि इस चपाती को बनाते बनाते अकर वो जली है तो जलन को नोटिस किया जा और वो भी सुप्रीम के मांदें से नोटिस किया जा जा और पचानाच पार फूंड लगा ए खाना परोस्ते समय भी उयो करेंगी वोड़ा मा आफ मा डाल भी विदे बगल में कपड़ भर करेंगा उसकी पूछा नहीं तो अव्या गथ्युच्टाम जल रहती है सब्सक्न स्टोब लगा है डिसकाउंट है 50% है क्या होगा सब्जी बाजो में और साड़ी के दुकान में जाएगे और साडी की दुकान में बड़िया-बड़िया साडी है, 20% डिसकाउंट है, उसका मन करता है, ये लोगो, बोलो, ये लोगो, और इचने में खबर आती है, कि फ़लाने महले में आग लगी है, वो तूरंद वहां से भागती है, साडी, पैसे, जो भी होगा, भूली जाती है, कर देखती है, अपना खुद का घर चल रहा है, तो चीखती है, बड़े-बड़े ठंदरशत ही, बढ़े भाध़ूर लोग, मकान को आग बुझाने के लिए पानी डाल राए है, को ये डाल रहा है, और ये जाकर कर चीखती है, अरे मेरा बिटा अंदर रहा है, मेरा बिटा बच्चों को लेकर के आती है बाप के कारण जिसने उंगली पर जरंगने के कारणों को पतास बार फूंक लगाती है उस माता के भीतर शक्ति का रूप होता है जो बेटा होता तो कुद पढ़ती है दोस्तों अभाई यहीं से पादा होता है मुझे स्मरण है मैं 1992 में स्री नेकर गया तो लाल चोक में तिरंगा जन्दा फ़राने के और आतंगवाद बड़े पूर जोर में था और आतंगवादी हिंदुस्तान के तिरंगे जन्दे को जमीन पर रोंते थे उसको जलाते थे उसको अफ्मानित करते थे तिरंगे जन्दे से अपनी कार साफ कर रहे हैं जूते को साफ कर रहे हैं और कैमेरा के सामने साफ करते थे ये द्रश्य मेरे दिल में आख पता है तो हम ने कि आत्रा ने गाली थी गन्या कुमारी से तिरंगा जंडा ले करके चल पड़े थे हम और तै कि यह था कि हम स्री नगर के लाल चौक में जाकर के तिरंगा जंडा फैराएगे में तो हम निकले निकले तो स्री नगर के अंदर आत्रा ने पोस्टोस लगाए थे दिवारों पर लिखाता है कि हम देखते हैं कि किसने अपनी मा का दूद्ध विया है कि जो स्री नगर के लाल चौक में जन्डा फैरा करके वापस जाए जब मैं एकनी आत्रा करन्या को मैंने से लेकर करके चलते चलता है हैधराबाद पहुंचा तो मुझे वहां से पोस्टर वगेरे के फोटो यह सब मेरे पास आया और मैंने हैधराबाद से अपनी स्पीच बदल दी और मैंने हैधराबाद की सभा में ललकार किया था उसके बाद मैं एक मैने के बाद 26 जनवरी को सिर्ने करके लाग चौक में बहुंच रहा था और तब मैंने कहा था मित्रह उस समय कि अगर वीडियो क्लिपिंग हो गया था आप देख सकते हैं और मैंने भरी स्भा में हैधराबाद में कहा था मैंने का मुझे आतंग वादियों ने मुझे को ललकारा है और आतंग वादियों ने कहा कि किसने अपनी माटा दूद पी है जो 26 जनवरी को सिर्ने करक लाल चौक में आख कर देजह देगे पर देख सेथिए ने परदा और फैसला 26 जन्वरी को सीने करके लाल चौक में होगा किसने अपनी मा का दूद किया और मित्रों में समय पर गया तरंगा जंडा फैराया और आज आपके साथ लेट रहा हूं लेट रहा हूं मित्रों बड़े लंबे अरसे लेट रहा हूं मित्रों मैं समय लेओ neuralब य मित्रों रहा हूं किसू मैं मित्रों मैं समय प्रूबे रहा हूं किसम दिटा, मित्रों में दो Mimi ॉम्शाजी रहा हूं